दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा एक gmail आईडी से दूसरी gmail आईडी में contact number को copy कैसे करते हैं। अगर आपने अपने मोबाइल में एक से ज़्यादा gmail आईडी लॉगिन कर रखी है और आपके सारे contact एक ही gmail आईडी के अंदर सेव है, आप चाहते हैं वो सारे contact number आपकी दूसरी gmail आईडी में copy हो जाए, तो ऐसी सेटिंग आप कर सकते हैं। इसके लिए आपको अपने फ़ोन में कॉन्टैक्ट्स ऐप को ओपन कर लेना है। ये वाला ऐप गूगल का है, लगभग सभी एंड्रॉयड फ़ोन में आपको ये वाला contact ऐप दिखाई देगा। आपको इसे ओपन करना है, आपके सारे contact आपको यहाँ पर दिखाई देंगे। लेकिन अगर आपके फ़ोन में ये वाला ऐप नहीं है तो आप इसे प्ले स्टोर से डाउनलोड भी कर सकते हैं। आपको सर्च करना है कॉन्टैक्ट्स, ये गूगल का ऐप है, आपको प्ले स्टोर में मिल जाएगा। आपको इसे ओपन करना है। अब यहाँ पर मैं आपको सब कुछ लाइव दिखाऊंगा। आप देख लीजिए यहाँ पर gmail आईडी है हिंदी इजी, इसके अंदर चौदह contact number सेव है। अब ये वाले contact number मुझे copy करना है दूसरे वाले gmail आईडी में। अब यहाँ पर मैं अकाउंट को स्विच करता हूँ, दूसरा वाला अकाउंट है समीर जी, ये वाला अकाउंट में मैं स्विच हो जाता हूँ। तो आप देखेंगे ये वाले अकाउंट में एक भी contact number सेव नहीं है। तो इस contact, इस gmail आईडी में मैं आपको contact number copy करके दिखाऊंगा। तो इसके लिए क्या करना है, नीचे एक ऑप्शन मिलेगा फिक्स एंड मैनेज, इस पर क्लिक करना है। इसके बाद यहां पर एक ऑप्शन मिलेगा एक्सपोर्ट टू फाइल, इस पर क्लिक करना है। इसके बाद आपके मोबाइल में जितनी भी gmail आईडी लॉगिन है और उसके अंदर contact number सेव है तो वो सारी gmail आईडी आपको दिखाई देगी। अब किस gmail आईडी के contact number आप copy करना चाहते हैं उसी gmail आईडी को आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है। जैसे कि मुझे हिंदी इजी के contact copy करना है तो मैंने हिंदी इजी को यहाँ पर सिलेक्ट कर लिया। अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा एक्सपोर्ट, आपको इस पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर एक फाइल क्रिएट हो जाएगी। आप देखेंगे contacts dot V C F, इसका नाम आप चेंज भी कर सकते हैं। आपको यहाँ पर इसे सेव कर लेना है, तो ये आपके फाइल मैनेजर में सेव हो जाएगी। ठीक है, अब यहाँ पर दोस्तों आपको क्या करना है, आपको एक ऑप्शन मिलेगा इंपोर्ट फ्रॉम फाइल, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद आपके मोबाइल के सभी gmail आईडी आपको दिखाई देंगे। किस gmail आईडी में आपको contact number copy करना है वो वाला gmail अकाउंट आपको यहां पर सिलेक्ट करना है। तो मुझे समीर जी वाले gmail आईडी के अंदर contact number copy करना है तो मैं इसे सिलेक्ट करता हूं। इसके बाद फाइल मैनेजर ओपन हो जाएगा। अब यहां पर आपको वो फाइल ढूंढना है जो अभी हमने क्रिएट की थी contacts डॉट वी सी एफ, वो आपको यहीं पर मिल जाएगी। अगर नहीं मिलती है तो ऊपर में आप सर्च भी कर सकते हैं फाइल का नाम, तो आपको फाइल मिल जाएगी। यह फाइल आपको सिलेक्ट कर लेना है। जैसे ही आप फाइल को सिलेक्ट करेंगे तो कुछ ही सेकंड में एक gmail आईडी से दूसरी gmail आईडी में contact number copy हो जाएंगे। अब number copy हुए हैं या नहीं तो यहां पर हम देखते हैं। यहां पर नीचे में कॉन्टैक्ट्स पर क्लिक करना है तो आप देखेंगे समीर जी वाले gmail आईडी के अंदर एक भी contact number नहीं था। अब यहां पर चौदह contact number हमने copy कर लिए हैं। तो इस तरह से दोस्तों आप एक gmail आईडी से दूसरे gmail आईडी में contact number को copy कर सकते हैं।
अगर आपको ये video थोड़ा सा भी पसंद आया है तो video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को ऑल पर सेट जरूर करना।